पाठ चार, शब्द और वाक्य वर्ड्स एंड सेंटेंसेस वर्णों की मदद से हम शब्द बना सकते हैं, लेकिन हमें यह ध्यान में रखना होगा कि शब्द वही होते हैं जिनका कोई अर्थ यानी मतलब होता है, जैसे गी जमा ला जमा स, गिलास। गिलास का अर्थ पानी पीने का बर्तन। ला जमा स जमा गी, लासगी का अर्थ कुछ नहीं होता है। देखा बच्चों, गिलास का अर्थ है, लेकिन लाजगी का कोई अर्थ नहीं है। ऊपर दिए गए उदाहरण को देखकर अब आप अच्छी तरह समझ गए होंगे कि शब्द को लिखते समय वर्णों का सही जगह प्रयोग करना चाहिए, तभी वह सही शब्द कहलाएगा। वर्णों के सही मेल से शब्द बनता है। वाक्य। जिस तरह वर्णों के सही मेल से शब्द बनता है, उसी तरह शब्दों के सही मेल से वाक्य बनता है। ध्यान दीजिए। बच्चे खाना मिलकर रहे हैं खा। अब इन शब्दों को मिलाकर लिखेंगे। बच्चे खाना मिलकर रहे हैं खा। यहाँ पर सभी शब्द सही हैं, लेकिन शब्दों का क्रम यानी जगह सही नहीं है, इसीलिए यह वाक्य गलत है। अब इन शब्दों को सही जगह पर रखेंगे। बच्चे मिलकर खाना खा रहे हैं। हमने शब्दों को सही जगह पर रखकर लिखा है। अब यह सार्थक यानी अर्थ वाला यानी सही वाक्य बना है। हम ऐसे ही सार्थक यानी अर्थ वाले वाक्यों का प्रयोग आपस की बातचीत में करते हैं और इन्हीं वाक्यों से भाषा भी बनती है। आओ पाठ दोहराएँ। वर्णों के सही मेल से शब्द बनते हैं। शब्दों के सही मेल से वाक्य बनते हैं। वाक्यों के मेल से भाषा बनती है।